बिना मास्क के घर से बाहर निकलना, दुकानदारी करना एवं बेवजह भीड़ लगाने वालों की खैर नहीं है। कोरोना के लगातार फैल रहे संक्रमण को रोकने के लिए ऐसा करना जरूरी है। इसके लिए Fullidumer थाना क्षेत्र के लोगों को माइकिंग कर थानाध्यक्ष ने जागरूक किया, लेकिन लापरवाह लोगों के प्रति पुलिस कानूनी कार्रवाई करने के लिए भी सक्रिय हो गई है। शनिवार को थाना क्षेत्र के तेलिया मोड़ में थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली दल बल के साथ मौजूद रहे। उन्होंने बिना मास्क लगाए दुकानदारों एवं कारोबारियों से जुर्माना वसूला एवं बिना मास्क लगाए दुकान पर नहीं बैठने का निर्देश दिया। जानकारी के अनुसार तेलिया मोड़ में बिल्डिंग कारोबारी निरंजन यादव, किराना दुकानदार अजीत कुमार, सुनील यादव समेत अन्य दुकानदारों से निर्धारित सरकारी दर पर चालान काटा। थानाध्यक्ष ने तेलिया मोड़ दुर्गा मंदिर परिसर में लगने वाले साप्ताहिक हाट को भी अगले आदेश तक के लिए बंद कराया। हाट परिसर में चौकसी के लिए चौकीदार ब्रह्मदेव पासवान एवं पप्पू मोहाली को प्रतिनियुक्त किया गया। उन्होंने चौक चौराहों पर अनावश्यक रूप से घूमने वालों को भी चेताया। साथ ही कहा, कोरोना किसी को छोड़ने वाला नहीं है। थोड़ी सी असावधानी किसी के लिए खतरा बन सकती है, इसीलिए खुद सुरक्षित रहें एवं दूसरे को भी सुरक्षित रखें। जानकारी के अनुसार खड़ोवा एवं नरोन के बीच पथड्डा नहर पर शुक्रवार एवं सोमवार को लगने वाले साप्ताहिक हाट पर कोरोना का कोई भय नहीं दिख रहा है। उक्त हाट लगातार जारी है, जहां ना तो ग्राहक मास्क लगाकर आते हैं, ना ही शारीरिक दूरी का पालन करते हैं। दुकानदारों की तो बात ही जुदा है, वे मास्क नहीं लगाते हैं। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच बिहार में फिर से 16 दिन का लगाए गए लॉकडाउन के मद्देनजर पुलिस प्रशासन भी अलर्ट पर दिख रही है। और इसी क्रम में शनिवार को Bounsi सर्किल के पुलिस इंस्पेक्टर गोपाल सिंह panjwara स्थित Jharkhand border check post lockdown की स्थिति का जायजा लेने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने वहां मौजूद पुलिस कर्मियों और प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी को झारखंड से बिहार की सीमा में प्रवेश करने वाली गाड़ियों को लेकर आवश्यक निर्देश दिए और मौके पर कई बाइक सवार की कागजात, डिक्की, हेलमेट और मास्क का भी जांच अभियान चलाया, जिसमें कई बाइक सवार से जुर्माना भी वसूला गया। मौके पर panjwara थाना के पीएसआई सत्यजीत कुमार, बॉर्डर पर तैनात मजिस्ट्रेट अभिषेक कुमार और सुनील कुमार के साथ पुलिस बल मौजूद रही। साइबर अपराधियों ने अब आम लोगों के साथ साथ प्रशासनिक अधिकारियों को भी अपना शिकार बनाना शुरू कर दिया है। banka जिला के साइबर अपराधियों ने डीएम सुहर्ष भगत की ईमेल आईडी बनाकर जिले के कई पदाधिकारियों से पैसे की मांग की है। अधिकारियों ने इसकी सूचना डीएम को दी। डीएम ने टाउन थाने में शिकायत दर्ज कराते हुए एसपी से दोषी के विरुद्ध कार्रवाई करने की सूचना दी। एसपी अरविंद कुमार गुप्ता ने बताया कि साइबर अपराधियों ने डीएम सुहर्ष भगत के नाम से ईमेल आईडी बनाकर प्रशासन के कई अधिकारियों को ईमेल किया है। पहले ईमेल भेजने वाले ने अपना परिचय दिया और कुशल क्षेम पूछा।
जब अधिकारी ने ईमेल का जवाब देना शुरू किया तो दूसरे ईमेल में कहा गया कि आपकी प्रतिक्रिया के लिए धन्यवाद। साइबर अपराधी ने लिखा कि मुझे जरूरत है, आप मेरे लिए कुछ Amazon gift card online order करें, क्या इसे अभी प्राप्त करना संभव है? इसके साथ ही अपराधियों ने लिखा कि मैं बता सकता हूं कि मुझे कितनी राशि की आवश्यकता है। इसकी जानकारी जब किसी पदाधिकारी ने डीएम सुहर्ष भगत को दी तो उन्होंने तुरंत इसकी शिकायत टाउन थाना में दर्ज कराकर एसपी से जांच कराने को कहा। एसपी अरविंद कुमार गुप्ता ने बताया कि इस मामले में पूरी जांच कराई जा रही है। इस मामले में टाउन थाना में प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है। उन्होंने बताया कि शुक्रवार की देर रात पटना सचिवालय का अधिकारी बताते हुए एक व्यक्ति ने फोन किया और वह इस संबंध में डिटेल मांगा। जब उसका मोबाइल लोकेशन ट्रेस किया गया तो वह युवक amarpur का निकला। इसके साथ ही उसे देर रात ही गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है। इसमें संलिप्त अन्य लोगों का भी पता लगाया जा रहा है। जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। भागलपुर हसडिया सड़क मार्ग पर मौत का तांडव है। हादसों का दौर थम ही नहीं रहा है। शायद ही किसी दिन इस सड़क मार्ग में छोटी मंझोली बड़ी दुर्घटना नहीं होती। Rajoun प्रखंड अंतर्गत Rajoun जगदीशपुर सीमा स्थित रायपुरा शराब फैक्ट्री के समीप भीषण सड़क दुर्घटना में एक बाइक सवार की मौत हो गई, जबकि एक जख्मी हो गया। प्राप्त सूचना के अनुसार शनिवार अहले सुबह हुसैनाबाद नया टोला निवासी 35 वर्षीय मोहम्मद मुश्ताक और 45 वर्षीय असलम बाइक से Bounsi की ओर जा रहे थे। इसी क्रम में भागलपुर की ओर से आ रहे टैंकर की चपेट में उसकी बाइक आ गई, जिसमें बाइक सहित सवार टैंकर के टायर के नीचे आ गया और मौके पर दर्दनाक मौत हो गई। बाइक पर एक और सवार व्यक्ति जख्मी होकर सड़क किनारे गिर जाने से बाल बाल बच गया। इस दौरान Rajoun जगदीशपुर बॉर्डर पर तैनात पुलिस कर्मियों ने स्थानीय लोगों की मदद से टैंकर चालक और खलासी दोनों को घटनास्थल पर ही गिरफ्तार कर लिया। फिर घटना की जानकारी मिलते ही Rajoun थानाध्यक्ष नीरज तिवारी दल बल के साथ पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर Rajoun थाना ले आए। साथ में जख्मी मोहम्मद असलम को Rajoun स्वास्थ्य केंद्र उपचार हेतु भर्ती करवाया, जो खतरे से बाहर बताया जा रहा है। उधर बाइक सवार जख्मी व्यक्ति ने बताया कि बकरीद पर्व को लेकर हम दोनों Bounsi खरीदारी करने के लिए जा रहे थे और हादसे के शिकार हो गए। गिरफ्तार टैंकर चालक धनबाद के चिरकुंडा निवासी अतुल्ला खान व खलासी आसनसोल पश्चिम बंगाल के विजय मांझी ने बताया कि बंगाल के कालियागंज से अलकतरा उतार कर आ रहे थे। दोनों गिरफ्तार वाहन चालक को Rajoun थाना में रखा गया है। सबको पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया गया है। मृतक के भाई मोहम्मद यूसुफ के बयान पर मामला दर्ज किया गया है, जिसमें चालक को आरोपी बनाया गया है। इस घटना को लेकर पीड़ित के घर मोहल्ले में मातम पसरा हुआ है। पॉजिटिव मिशन के संस्थापक ब्रजेश चंद्रा की अगुवाई में amarpur प्रखंड के भीकनपुर पंचायत के डटवाटी गांव में बच्चों, बूढ़ों, महिलाओं को कोरोना महामारी से कैसे बचा जाए इसके लिए जागरूक किया गया और वहां पर उपस्थित सैकड़ों लोगों के बीच सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए मास्क, साबुन, मिठाई, toffee, copy, slate, pencil, pen, पढ़ाई की वस्तुएं इत्यादि वितरण किया गया।
पॉजिटिव मिशन एक सामाजिक संस्था है। इसके संस्थापक ब्रजेश चंद्रा सेना की नौकरी में कार्यरत हैं और जब भी अपनी छुट्टी में घर आते हैं कुछ न कुछ सामाजिक कार्य करके ही अपनी ड्यूटी पर वापस जाते हैं। ये देश के साथ साथ अपने समाज के नौनिहाल बच्चे के प्रति अनंत प्रेम रखते हैं। परिवार से पहले समाज और देश को समझते हैं। पिछली बार जब ये आए थे तो बड़े स्तर पर खेलकूद प्रतियोगिता निःशुल्क रूप से कराए थे। उसके पहले निःशुल्क शैक्षणिक प्रतियोगिताएं, मतलब घर आने पर समाज के बच्चों के बीच विकास के लिए अपने को झोंक देते हैं। मौके पर भाजयुमो जिला महामंत्री सह समाजसेवी सन्नी कुमार साहा, संजीव, अंकित, नवनीत, नीतीश, रंजन सहित दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद थे।